Hello my dear friends, welcome to the Indian Advance Studies. आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ Indian Navy SSR AA के बारे में पूरा डिटेल्स में कि इसके प्रोसेस कैसे और किस तरह से होते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि आई ए एस पेपर एक एक्सक्लूसिव और ऑफिशियल वेबसाइट है, जहाँ पर आपको इससे रिलेटेड सभी इन्फॉर्मेशन, अपडेट्स, नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिलेंगी। तो मैं यहाँ पे पहले सर्च करूँगी। सर्च करते ही मैं यहाँ पे न्यू टैब में ओपन हो गई हूँ, जहाँ पे लिखा है W W W I A S paper dot net career. Click करते ही मैं यहाँ पे न्यू टैब में ओपन हो गई हूँ, जहाँ पे लिखा है Indian Navy SSR AA Recruitment 2022 notification, vacancy, application dates, eligibility and salary. आज मैं आपको इस वीडियो में इन सब के बारे में बताऊंगी कि इसके प्रोसेस कैसे और किस तरह से होते हैं। फिर यहाँ पे उसका कुछ सॉरी इंट्रोडक्शन दिया गया है, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसका फुल फॉर्म क्या है, इसको किसने स्टार्ट किया था, कब स्टार्ट हुआ था ये, उन सब के बारे में दिया गया है। फिर यहाँ पे है टेबल ऑफ कंटेंट, जैसे कि अगर आपको किसी भी टॉपिक के बारे में जानना हो, जैसे कि what is the Indian Navy SSR AA exam, या फिर उसके dates, notification, vacancy, eligibility, application form, application fees, admit card, cut off, centre pattern, syllabus, preparation tips, best books, answer key, result, cut off, selection process, salary and career growth. इन सब में से अगर आपको किसी भी टॉपिक के बारे में जानना हो तो फिर आप उस टॉपिक पे क्लिक कीजिएगा, आप न्यू टैब में ओपन हो जाएंगे। यहाँ पे यहाँ Notification रिलीज हो चुका था और ये फिफ्थ अप्रैल का है। फिफ्थ अप्रैल को आपका not application form release हुआ था। फिर यहाँ पे दिया गया what is the Indian Navy SSR and AA. SSR AA क्या है, किसने स्टार्ट किया था, कब स्टार्ट हुआ था, उन सब के बारे में दिया गया है। इसमें कितने पोस्ट हैं, कितने वैकेंसीज हैं, उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। फिर यहाँ पे हाईलाइट्स जैसे कि organisation name, exam full name, exam mode, duration, language, official website, exam level, frequency, mode of application and application fees, ये सब उसके हाईलाइट्स हैं यहाँ पर। फिर यहाँ पे आता है एग्ज़ाम डेट। एग्ज़ाम डेट है जैसे कि Notification डेट आता है या फिर application form start date, application form last date, admit card, examination and result. इन सब में से किसी भी चीज़ का डेट आता है तो फिर आपको इस वेबसाइट के थ्रू पता चल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे Notification का डेट आया था ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को आया था, फिर Application फॉर्म का आया था ट्वेंटी नाइन्थ मार्च को और इसका लास्ट डेट था फिफ्थ अप्रैल को। अभी इसका admit card और एग्ज़ाम और रिजल्ट इन दोनों का डेट नहीं, इन तीनों का डेट नहीं आया है। जब भी इसका डेट आएगा तो फिर आपको इस वेबसाइट के थ्रू पता चल जाएगा। फिर यहाँ पे दिया गया है Notification. Notification पीडीएफ आपको किस तरह डाउनलोड करना है, कौन सी वेबसाइट के थ्रू डाउनलोड करना है, उसमें क्या क्या इंस्ट्रक्शंस दी रहती है, उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। फिर यहाँ पे एग्ज़ाम वैकेंसीज है कि कितने वैकेंसीज होते हैं, इसमें कितने पोस्ट हैं। यहाँ पे दो पोस्ट दिया गया है, जैसे कि यहाँ पे एसएसआर है और एए है, ये दोनों पोस्ट हैं। एसएसआर में टू थाउजेंड है एंड एए में फाइव हंड्रेड है।
तो आपका टोटल पोस्ट हुआ two thousand and five hundred. फिर यहाँ पे है Eligibility क्राइटेरिया। Eligibility क्राइटेरिया मतलब आप इसको अप्लाई करने के लिए एलिजिबल हैं या फिर नहीं। यहाँ पे Eligibility थ्री टाइप्स के होते हैं, एक नेशनलिटी होता है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन होता है और एज लिमिट होता है। फिर यहाँ पे दिया गया एज लिमिट, क्या आप इसको अप्लाई कर सकते हैं कि नहीं, आप इसको आप एलिजिबल हैं या फिर नहीं। फिर एजुकेशन क्वालिफिकेशन है यहाँ पर। फिर यहाँ पे रिक्रूटमेंट क्राइटेरिया है, फिर नेशनलिटी यहाँ पे दिया गया है, फिर फिजिकल फिटनेस टेस्ट आपका, फिर फिजिकल फिटनेस फिटनेस टेस्ट होगा, अगर आप उसमें भी पास हो गए तो फिर आप इसको एलिजिबल हैं। फिर फिर यहाँ पे मेडिकल रिक्रूटमेंट दिया गया है, फिर visual recruitment, detail on the training, किस तरह ट्रेनिंग होता है दोनों पोस्ट के लोगों का, उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। फिर आता है Application फॉर्म। Application फॉर्म आपको किस तरह फिल करना है, कौन से वेबसाइट के थ्रू फिल करना है, उसमें किस आ, कौन कौन सी स्टेप्स होती हैं, उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे सेवन स्टेप्स होती हैं। फिर यहाँ पे आता है ऑनलाइन Application फॉर 2022। फिर यहाँ पे Application फ़ीस है। Application फ़ीस मतलब कौन से कैटेगरी के लोगों को कितनी फ़ीस लगती है यहाँ पे दिया है। जनरल एंड ओबीसी के लिए two hundred and fifteen and SC ST and tribal people के लिए फ़ीस नहीं है। फिर यहाँ पे दिया गया है admit card. Admit card exam के टेन फिफ्टीन डेज पहले आती हैं और ये आप Official वेबसाइट के थ्रू अपना देख सकते हैं। उसमें आपके बारे में कुछ दिया रहता है, आपका name, admit card, registration number, father name और रोल नंबर, हर एक चीज़ दिया जाता है इसमें। यहाँ पे दिया गया how do I obtain a copy of the Indian Navy SSR AA admit card card for the year 2020, किस तरह का आपको चाहिए कॉपी निकालना उसके बारे में यहाँ पे दिया गया। फिर admit card है, admit card कट ऑफ दिया गया है यहाँ पर। फिर यहाँ पे दिया गया हर एक चीज़ जो मैंने आपको पहले ही बताया था, इसमें कौन कौन सी इन्फॉर्मेशन रहती हैं। फिर यहाँ पे दिया गया Examination सेंटर। Examination सेंटर आपका कहीं पे भी आपका एग्ज़ाम सेंटर जा सकता है अलग अलग स्टेट्स में। यहाँ पे जैसे जम्मू दिया है, कोहिमा दिया है, लखनऊ है, मुंबई है, श्रीनगर, शिमला, फिर रायपुर, फिर यहाँ पे तिरुपति, नागपुर, कहीं पे भी जा सकता है आपको एग्ज़ाम सेंटर। फिर यहाँ पे एग्ज़ाम पैटर्न है। एग्ज़ाम पैटर्न देखिए यहाँ पे देख सकते हैं आप, मेडिकल स्टैंडर्ड Examination है, कंप्यूटर बेस्ड Examination है एंड फिर पीएफटी है, मतलब फिजिकल फिटनेस टेस्ट। आपका इस तरह से एग्ज़ाम होता है। फिर यहाँ पे रिटन एग्ज़ाम में किस किस क्वेश्चन आएंगे, कितने मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं, उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। फिर यहाँ पे मेडिकल स्टैंडर्ड टेस्ट का है।
फिर यहाँ पे फिर विजुअल स्टैंडर्ड है और फिर यहाँ पे आता है एग्ज़ाम सिलेबस, कितने सिलेबस होते हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट्स आपको पढ़नी रहती है। यहाँ पे इंग्लिश का है और केमिस्ट्री है, general knowledge and mathematics, science, physics, basic science, ये सब एग्ज़ाम सेंटर सॉरी एग्ज़ाम में जो जो सिलेबस आएंगे उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। फिर यहाँ पे आता है प्रिपरेशन टिप्स, आपको किस तरह से हर एक सब्जेक्ट के लिए प्रिपेयर करना है उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। फिर बेस्ट बुक्स, आपको कौन से ऑथर की बुक पढ़नी है और कौन कौन पब्लिश किया है और उस उस बुक के अंदर क्या क्या है उन सब के बारे में यहाँ पे दिया गया है। फिर आंसर की आंसर की एग्ज़ाम के बाद और रिज़ल्ट के पहले आता है, आप इसका ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू देख सकते हैं। यहाँ पे स्टेप बताया गया है किस तरह आप देखेंगे अपना आंसर की। फिर रिज़ल्ट है, रिज़ल्ट आपको एग्ज़ाम के कुछ दिन बाद आता है और ये आप ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू देख सकते हैं। फिर यहाँ पे फाइनल मेरिट मेरिट लिस्ट आता है कि आप इसमें पास हुए हैं या नहीं। फिर एग्ज़ाम कट ऑफ है, यहाँ पे राजस्थान में thirty five point two five है, गुजरात में ट्वेंटी फाइव है, महाराष्ट्र में thirty four point four zero, Kerala में फोर्टी वन, कर्नाटका में सेवनटीन पॉइंट फाइव, पंजाब में nineteen, Assam seventeen, Bihar forty point two five, Gujarat twenty, Haryana fifty seven point two five, Himachal Pradesh thirty six. यहाँ पे हर एक स्टेट का दिया गया है। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस अगर आप हर एक फील्ड में पास हो गए, जैसे कि रिटन एग्जाम है, फिजिकल फिटनेस टेस्ट में और इंटरव्यू इंटरव्यू में हर एक चीज़ में आप पास हो गए हैं तो फिर आप इसको आप तो फिर आप इसमें सेलेक्ट हो जाएंगे। फिर यहाँ पे Salary दिया गया है दोनों पोस्ट के लोगों का कि कितने सैलरीज होती हैं उनकी, यहाँ पे आप देख सकते हैं। रैंक दिया गया है, पे बैंड दिया है, पे इन the band. फिर यहाँ grade pay M S M S P M S P. फिर यहाँ पे एडिशनल बेनिफिट्स, अगर आप इसमें अप्लाई कर लें, आप इसमें ज्वाइन हो गए हैं तो फिर आप आपका इस बेनिफिट्स क्या रहेगा उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है। फिर जॉब रूल्स, क्या क्या उस जॉब में रूल्स रहते हैं। फिर यहाँ पे है करियर ग्रोथ, कुछ टाइम बाद आपको उसमें प्रमोशन हो जाएगा और आप किसी भी किसी भी पोस्ट में आ सकते हैं। फिर फिर यहाँ पे कुछ एफ ए क्यूज क्वेश्चंस दी गई हैं जो आप यहाँ पे आप देख सकते हैं। So thank you so much for watching my video. Thank you.